प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता एवं कृषि उपज मंडी समिति के पूर्व चेयरमैन प्रेम कौशल ने केंद्र सरकार द्वारा लाए गए कृषि विधेयकों को किसान विरोधी करार देते हुए आरोप लगाया कि नए कानून बनाकर सरकार बड़े व्यापारिक घराना को लाभ पहुँचाने का षड्यंत्र कर रही है और मित्र उद्योगपतियों को किसानों की भूमि पर अनुबंध के आधार पर कृषि करने का अधिकार देने का प्रयास कर रही है, जिसके परिणाम स्वरूप किसान भूमि का मालिक होते हुए भी मात्र कृषि श्रमिक बनकर रह जाएगा। कांग्रेस प्रवक्ता ने कहा कि नए अध्यादेश किसानों का सुरक्षा कवच नहीं, अपितु उनका शोषण करने का ज़रिया बनेंगे। और यदि यह किसान हितैषी है तो आज किसान सड़कों पर उतरकर आंदोलन क्यों कर रहे हैं तथा मोदी सरकार के एक मंत्री ने पद से त्याग पत्र क्यों दिया? कौशल ने कहा कि जहाँ देश की सामान्य विकास दर माइनस चौबीस पर पहुँच चुकी है, वहीं कृषि ही एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जिसकी विकास दर चार के लगभग है, जिसका श्रेय देश के मेहनतकश किसानों को जाता है। परंतु सरकार कृषकों और कृषि क्षेत्र को प्रोत्साहित करने के बजाय किसानों के ऊपर लाठियाँ भांजने का काम करने के साथ साथ इस क्षेत्र में अपने उद्योगपति मित्रों को लाभ पहुँचाने की व्यूह रचना में लगी है।
भारत सरकार द्वारा कृषक अध्यादेश लाकर जो कानून बनाया गया है, वो किसी भी तरह से किसानों के हक में नहीं है, किसानों के पक्ष में नहीं है। इस कानून के माध्यम से केंद्र की सरकार उनके जो मित्र उद्योगपति हैं, अप्रत्यक्ष तौर पर उन मित्रों को कृषि के क्षेत्र में प्रवेश देने का प्रयास कर रही है। और अगर ये कानून बनता है तो जो देश का किसान है वो मालिक की बजाय एक कृषि श्रमिक की भूमिका में आ जाएगा, क्योंकि ज़मीन का मालिक होते हुए भी उसकी ज़मीन के ऊपर बड़े उद्योगपति अनुबंध के आधार पर कृषि करेंगे और मालिक वहाँ मजदूर की भूमिका में होगा। इसलिए जो कानून वर्तमान सरकार ला रही है, बना रही है, वो हर तरह से किसान विरोधी है और किसानों का शोषण करने वाला है। यदि ऐसी स्थिति नहीं है तो आज लाखों किसान सड़कों के ऊपर इस कानून का विरोध क्यों कर रहे हैं?
पीएल टीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।